मिनरल बॉटल बनानी की ये जो कॉंपेक्ट मसीन है साइज में बहुत छोटी है और इसका रेड भी बहुत कम है आप बॉटल की क्वाल्टी देखिए सभी में एकदम बराबर फिल हुआ है और थोड़ा सा भी लिकेज नहीं है ये वाटर बेसिस मसीन है इसके द्वारा आप क लेकिन आज हम ये जो मसीन लेकर आए हैं ये साइज में भी छोटी है और इसका प्राइज भी बहुत कम है इस्टाट अप टाइम हमारे आपके पास किसी के पास भी बहुत इंवस्टमेंट नहीं होता है इसलिए हम ये जो मसीन लेकर आए हैं जिससे कि आप कम इंवस्टमे देखिए आखिर मशिन कैसे वर्ग करती है और कैसे इन्हें पैक करके मार्केट में सिल किया जाता है मशिन की एक पाइप को मिन्डल बॉटल के टैंक में फिट कर दीजिए और उसके बाद इस नोजल के नीचे बोटल रख दीजिए रखने के बाद जैसी ही मशिन स्टार्ट करते हैं तो ये देखिए फिलिंग स्टार्ट हो गई है और इन दोनों बॉटल के अंदर पानी आ रहा है अभी आप देखिएगा ये मशिन इन दोनों में एकदम बराबर कॉंटिटी में फिल करेगी ऐसा बिलकुल नहीं होगा किसी में अधिक हो गया है तो किसी में कम और ये देखिए दोनों में एकदम exact कॉंटिटी में फिल हुआ है जितना इसमें भरा हुआ है सेम उतना ही इस से प्रस कर दीजिए, ओन करते ही देखिए, फिलिंग स्टार्ट हो गई है, फिलिंग करने में बहुत समय नहीं लगता है, सिर्फ पांच सेकंड का समय लगता है, और दोनों बॉटल फिल होकर रेडी हो जाएंगे, ये देखिए, दोनों एकदम अच्छे से फिल हो गया है, इ अब ही हम आपको सिंगल नोजल वाली मशीन दिखाते हैं, जिसका रेड बहुत कम है, ये जो मसीन आप देख रहे हैं, ये है टेबल टॉप NRB पंप फिलर, ये सिंगल नोजल वाली मशीन है, अभी आपने जो डवल नोजल वाली मशीन देखी थी, उस से ये बहुत ही एड इसका यूज करके आप 10 ml से लेके 3000 ml तक फिलिंग कर सकते हैं, तो चाहे छोटा बॉटल हो या फिर 3 लिटर का बॉटल, हर एक बॉटल फिल कर सकते हैं, एक चीज ध्यान रखें, इसमें कोई नॉर्मल पानी नहीं भरते हैं, क्योंकि नॉर्मल पानी कुछ ही दिन में खराब ह हो जाता है, इसमें मिन्रल वाटर भरा जाता है, इस पानी को त्यार करने के लिए सबसे पहले आरो मशिन के यूज करके वाटर टीटमेंट करते हैं, आरो मशिन पानी प्योर करने के साथ साथ इसमें पोटेशियम और मेगनीसियम जैसे मिन्रस भी एड़ करती है, इससे पा तो पानी में किसी प्रकार की कोई खराबी नहीं होती है, आप लंबे समय तक इसली यूज़ कर सकते हैं अब आपको भी समझ में आ रहा होगा कि फिलिंग करने के बाद इसकी पैकिंग की जाती है क्योंकि पैकिंग नहीं करेंगे तो पानी खराब हो जाएगा पैकिंग करने के लिए आज हम बड़ी और छोटी दोनों मशिन लेकर आए हैं सबसे पहले आप बड़ी मशिन देखिए, उसके बाद हम आपको छोटी मशिन दिखाते हैं जो आपके हाथों में आ जाएगी यह food operated bottle capping machine है, इसमें एक food switch मिल जाता है जिससे कि आप पैरो से operate करके sealing कर पाएंगे सबसे पहले इनसा भी bottle में cap लगा दीजिए और लगाने के बाद इन्हें machine में यहाँ पर fit करना है अब जैसे ही आप paddle दबाएंगे तो यह देखिए bottle seal हो गया इसमें 0.5 HP का motor लगा हुआ है, इससे head 1440 RPM में चल रहा है आप देख सकते हैं इसका जो head है लगातार घूम रहा है seal करने में बहुत समय नहीं लगता है, बस bottle लगाते ही seal हो जाता है आप सिर्फ एक minute में 10 से 20 bottle seal कर सकते हैं, जी हाँ बिल्कुल 10 से 20 bottle इसमें आप चाहें तो juice के bottle, oil के bottle या फिर chemical के bottle भी seal कर सकते हैं यहाँ पर जो head लगा हुआ है, इसका height आप अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं यदि bottle की maximum height 200 mm है, तो इसके दवारा sealing हो जाएगी यह जो bottle seal किया गया है, आप इसकी quality देखिए एकदम अच्छे से sealing हो गई है, बिल्कुल भी leakage नहीं है, यह देखिए अब यह seal तोड़ने पर ही open होगा, यह देखिए एकदम से seal हो गया था तो quality काफी अच्छी मिलने वाली है यह तो बड़ी machine है, अब जरा इस छोटे size की sealing machine देखिए इसका size देख सकते हैं, हाथों में आ जाती है seal करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस cap के उपर ले जाईए और जैसे ही बटन दवाते हैं, तो एकदम से seal हो गया इसके द्वारा seal करना मतलब second का काम है बिल्कुल भी समय नहीं लगता है, और ना ही थोड़ा सा भी महनत लगेगा बस आपको bottle के उपर ले जाना है, और बटन दवाते ही बस एक सिकन्ड में seal हो गया यह machine size में बहुत छोटी है, और quality भी जबर्जस दे रही है startup label में देखा जाएं तो best है, आप इस bottle की quality देख सकते हैं, इसमें थोड़ा भी leakage नहीं है एकदम से seal हो गया है, जब इसका seal तोड़ेंगे तभी open होगा जब आप इसमें pressure लगा कर घुमाएंगे, तब इसका seal तूटेगा, यह देखिए किस तरह खुलता है सिर्फ एक bottle में नहीं, चलिए एक और bottle में try करते हैं सभी में same वही quality मिल रही है, कैप इकदम से seal हो गया है, इसे तोड़ने पर ही open होता है वैसे सोचने वाली बात है कि भगवान के दोरा दिया गया पानी, इतने लाखों साल से पूरे पृथिपि में बह रहा था लेकिन 1965 में एक दिन एक इटेलियन बिजनसमेन, फैलिस बिसलरी के दिमाग में ये बात आती है, क्यों न इस पानी को बेचा जाए बस फिर उन्होंने उस पानी को बाटल में भरा और बेचना सुरू कर दिया, और यहां के लोग खरीते भी हैं और आज की डेट में वही बिसलरी कंपनी अरबो का बिजनस कर रही है, आपने भी बिसलरी जरूर पिया होगा, जब भी आप घर से बाहर जाते होंगे, तो आपको आसपास कहीं भी हैंड़ पंप दिखाई नहीं देता है, आपके माइंड में सिर्फ एक ही चीज आएगी, चलो बिसलरी ले लेते हैं, कुल मिला के कहा जाए तो मिन्रल वाटल का मार्केट बहुत बड़ा है, अभी भी देर नहीं हुई है, आप कॉल करके बहुत ही कम इंवेस्टमेंट में इन मसीन्स को लेकर अपना बिजनस स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि हम ऐसी मसीन्स लेकर ही आते हैं, जिससे कि आप कम पैसों में अपना बिजनस स्टार्ट कर पाएं, इस चैनल में चाहे फोड मसीन्स हों, एगरिकल्चर मसीन्स हों, कंस्ट्रक्शन मसीन या फिर फैक्टरी सिट अप, हर तरह की छोटी बड़ी मसीन्स से वाई लेवल है, आपने देखी क्या, नही ये एक मसीन आपका बिजनस खड़ा कर दे, चलिए मिलता हूँ अभी स्क्रिन में दिख रहे, इस नई और सांदर आइस्क्रीम बनाने की मशीन वीडियो में, चलिए थैंक्यू सो मच